Shabnam Hashmi versus Union of India. इस केस में Supreme Court के सामने एक क्वेश्चन था कि क्या मुस्लिम महिला बच्चे को अडॉप्ट कर सकती है। तो इसमें Supreme Court की बेंच ने यह कहा कि भले ही मुस्लिमों के पर्सनल लॉ में बच्चे को अडॉप्ट करना बार्ड हो या मना किया, मना हो, लेकिन भारत में रहने वाले मुस्लिम बच्चे को अडॉप्ट कर सकते हैं। Supreme Court ने यह भी कहा कि जब कहीं भी बात पर्सनल लॉ और लॉ ऑफ the land की बात आएगी तो जब तक कि भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं बन जाता है तब तक देश का कानून पर्सनल कानून के ऊपर माना जाएगा। और इसी के चलते Supreme Court ने इस केस में कहा कि मुस्लिमों के पास भी अडॉप्शन का, बच्चे को अडॉप्ट करने का कानूनी अधिकार है। हालांकि इसमें इस जो बच्चे को अडॉप्ट करने को फंडामेंटल राइट करार देने की बात पिटिशन में कही गई थी, लेकिन Supreme Court ने कहा कि इसे फंडामेंटल राइट तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये एक हर भारतीय का कानूनी अधिकार है, जो चाहे वो बच्चा अडॉप्ट कर सकता है, बशर्ते कि वो कानूनी शर्तें पूरी करता हो।